हे गाइस, होप आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज हमने निकलवाने थे थोड़े से print out और हमने किया गूगल और गूगल किया और किसी से पूछा तो उन्होंने हमें बताया कि officeworks में अच्छा खासा सिस्टम सेट होता है। तो किसी भी तरह के आपको print outs निकलवाने हैं, coloured, black and white, photos निकलवानी है, passport size या फोटो फ्रेम्स बनवाने हैं, तो सारा कुछ वहाँ बनता है। तो चलो हम आपको लेके चलते हैं officeworks.
तो अब हम पहुंच चुके हैं officeworks और ये है यहाँ की पार्किंग। Australia में बहुत सारे officeworks आपको मिल जाएंगे।
तो ये है officeworks का कार्ड, आपको काउंटर पे बना देंगे और ये है इसका बार कोड। तो ये कार्ड आपको चाहिए होएगा print out निकालने के लिए, या फिर आप अपने क्रेडिट या डेबिट कार्ड से भी प्रिंट निकाल सकते हो। देखो हमने करी है अपनी यूएसबी इंसर्ट और यूएसबी इंसर्ट करके हमने print out पे क्लिक करा है। प्रिंट पे क्लिक करके यहाँ ऑप्शंस मिलेगी आपको, मेल से print out निकालना है या यूएसबी से निकालना है या और भी ऑप्शंस होती हैं। जैसे हमने क्लिक करा यूएसबी पे, यूएसबी पे क्लिक करके अब हमें पूछ रहा है कि आपको पेमेंट किस मोड से करनी है। अगर आपको अपने क्रेडिट डेबिट कार्ड से करनी है तो वहाँ से कर सकते हो। अब हमारे पास officeworks का कार्ड है तो हम यहाँ पे officeworks क्लिक करके उसके बाद अपना जो कार्ड पे स्कैनर कोड है इसको हम स्कैन करेंगे। और ये थोड़ा सा स्कैन थोड़ा मुश्किल होता है, आपको थोड़ा सा स्कैन करना पड़ता है। उसके बाद ये वैलिडिटी आएगा, उसके बाद फिर यहाँ पे आप आ जाएगा कि आपका बैलेंस कितना है। उसके बाद आप प्रोसीड करोगे, टर्म्स ऑफ यूज़ को एक्सेप्ट करोगे और उसके बाद यूएसबी में जो भी चीज़ें आपकी होंगी, जो भी फोल्डर्स हैं और फाइल्स हैं आ जाएंगी। जो भी आपको क्लिक करना है, प्रिंट करनी है, उस पर डबल क्लिक करना पड़ेगा आपको। क्लिक करके नेक्स्ट पे जाओ और नेक्स्ट पे जाके प्लीज़ वेट आएगा। ये फाइल अब लोड हो रही है और फाइल लोड होने के बाद हमारे डिस्प्ले पे जो है आपकी फाइल जो आपको प्रिंट निकालनी है वो आपको दिख जाएगी। तो आप देख सकते हो ये सारी फाइल है, इसमें जितने भी पेजेस हैं यहाँ पे शो कर रहा होगा कि नंबर ऑफ पेजेस कितने हैं इस पीडीएफ में। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट आपको black and white पे क्लिक करना है, क्योंकि अगर आप कलर्ड रखोगे तो पैसे ज़्यादा लगेंगे। और उसके बाद एक और ऑप्शन आती है कि डबल साइडेड और सिंगल साइडेड, यानी कि आपको पेज के फ्रंट और बैक चाहिए या पेज का अकेला फ्रंट ही चाहिए। और उसके बाद black and white and single sided या डबल साइडेड जो भी आपको चाहिए। और उसके बाद ए फोर सिलेक्ट करना मत भूलना, क्योंकि अगर आप ए फोर सिलेक्ट करोगे तो आपको टेन सेंट्स का एक पेज पड़ेगा, और अगर आप ए फोर सिलेक्ट नहीं करोगे तो आपको I think fifteen या ट्वेंटी सेंट्स का पड़ेगा same page. Page A four का ही होता है, लेकिन इन, इन्होंने जानबूझ के अपने सिस्टम पे ऐसा फिक्स कर रहा होता है। और यहाँ पे अब आ रहे हैं नंबर ऑफ पेजेस। मैं जैसे मेरे को सारे पेजेस प्रिंट चाहिए तो मैंने नेक्स्ट पे क्लिक किया और अब मुझे अमाउंट दिखा रहा है कि, अ, टेन सेंट का एक है और टोटल ट्वेंटी एट पेजेस हैं और हमारी टोटल अमाउंट बनती है टू डॉलर्स एटी सेंट। तो इसको हम मैं प्रिंट पे क्लिक करूँगा तो प्रिंटिंग हो गई है शुरू। और हमारे बिल्कुल लेफ्ट पे ही जो है वो प्रिंटर है इनका, जहाँ से हमें print out निकल के बाहर मिलेंगे। ये थोड़ा सा टाइम ले सकता है क्योंकि मेरी जो पीडीएफ थी वो भी थोड़ी बड़ी थी, 28 पेजेस की थी। और उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा if you are finished touch the end session. और ये हमारा जो है प्रिंटर है, यहाँ से हमारे print outs जो है निकलने शुरू हो जाएंगे अभी। और जैसे print outs अपने पूरे होएंगे हम सेशन को एंड कर सकते हैं, और अगर हमें एंड नहीं करना है, कुछ और print outs भी निकालने हैं तो हम वो भी कर सकते हैं। ये देखो हमारे पेजेस निकलने शुरू हो गए हैं। हमने क्लिक करा था फ्रंट और बैक, यानी कि टू साइडेड पेज, तो क्योंकि उससे वेट थोड़ा सा कम हो जाता है। और साथ में इनका यहाँ स्टेपलर भी पड़ा है, अगर आपको स्टेपलर करने हैं तो आप स्टेपलर कर सकते हो। और ये सारी मशीन्स हैं, लाइक काउंटर्स हैं, आप किसी भी काउंटर पे जाके अपना कार्ड स्कैन करके अपनी प्रिंटिंग शुरू कर सकते हो। और ये हमारी जो बैक पे ये, अ, कंप्यूटर्स हैं, ये कलर्ड प्रिंटर्स के हैं, यानी कि आपको अगर अपनी कोई फ़ोटोज़ निकालनी है, passport size निकालनी है या बड़ी निकालनी है, ये सारे साइजेस यहाँ डिस्प्ले है।
सो गाइस, वहाँ पर बारिश हो गई थी बहुत तेज़ शुरू, इसलिए हम वीडियो वहाँ एंड कर नहीं सके। और ये वीडियो बनाने का मोटिव यही था कि बहुत सारे लोगों को स्ट्रगल करना पड़ता है कि print outs कैसे निकालते हैं, क्योंकि यहाँ पर इंडिया जैसे या हमारी कंट्री जैसे तो जगह जगह पे print outs निकलते नहीं है। तो ये वीडियो में मैंने आपको सबसे ईजीएस्ट वे बताया print outs निकलवाने का officeworks से। तो होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और till then take care guys and don't forget to subscribe. मिलते हैं एक नई वीडियो में। Thank you.